आधर निये भक्तगडों शिवा मिशन न्यास के अध्यात्मेक यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक अभिनेंदन है आईए आध जानते हैं कि श्रावण मास को लेकर आम जन के मन में यह जानने की प्रबल इच्छा रहती है कि आखिर श्रावण मास में भगवान शिवजी की पूजा आराधना क्यों महत्व रखती है जबकि उनकी पूजा तो वर्ष भर होती है तो आईए बाबा केलाशी के निर्देशन में इसके प्रधान प्रधान कारणों से आपको अवगत कराते हैं प्रतम कारण तो यह है कि भगवान शिव आधी गुरू है और प्रतेक योग के प्रतेक कल्प में गुरू शिष्ट की परंपरा का प्रत्वादन करने के लिए वे अपने चार-चार शिष्ट्यों को उत्पन कर गुरू शिष्ट की परंपरा को आगे बढ़ाते हैं ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव गुरु पूर्णिमा के दिन अपनी समाधी से बाहर आते हैं और इसी कारण हम अपने-अपने मानवी गुरु को भगवान शिव का सरूप मानकर उनकी पूजा आर्चना करते हैं गुरु पूर्णिमा की आगामी तिती से श्रावन मास प्रारंब होता है श्रावन मास में चारो ओर हर्याली एवं हलकी-हलकी वर्षा की शीतल रितू रहती है जो भगवान शिव जी को कठोर तप से उठने के बाद उत्पन उर्जा को शांती प्रदान करती है जिस कारण श्रावन मास में प्रसन्य चित्त भगवान शिव जी की पूजा आर्चना कर उनकी करपा प्राप्त करना अत्यंत सरल और कम श्रम साध्य होता है भगवान शिव तो आशुतोष और ओढ़र दानी की विभूती से विभोशित हैं ही अता भगवान शिव की प्रसन्यता प्रा नमस्त देवता आगामी चार-पांच महा के लिए निद्रा में चले जाते हैं। भक्तों का कल्यान करते हैं। यही कारण है कि श्रामण मास में भगवान शिव को प्रसंद करना अत्यंत सरल और सीधा मार्ग है। तीसरा और अत्यंत महत्पून कारण हैं रामचरित मानस के उत्तर कांड में महात्मा तुल्सी दाजी लिखते हैं। बड़े भाग मानुष तन वपावा सुर दुल्लव सब ग्रंधिन गावा अर्तात। बड़े भाग से यह मनुष्य का शरीर मिलाएं। चूंकि यह शरीर देवताव को भी दुल्लव है। अत्यंत यहां यह समझना आवश्यक है कि 84 लाग योनियों में मनुष्य की योनी ही एक मात्र ऐसी है। जिससे हम इस अखिल ब्रह्मांड के इस्ट देव भगवान शिवजी का साक्षातकार कर सकते हैं। अत्वा इस प्रकार कहें कि किवल मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। 84 लाग योनियों में जन्म मर्ण के चक्र से मुक्तो सकते हैं। यहां शिवा मिशन्यास बावा कहलाशी के आदेश से एक तत्य आपके समक्ष रखना चाहता है कि श्रावण मास के पूर्वी देवता अगण निद्रा सन में चले जाते हैं। चुकि देवता मनुष्यों का भला इस कारण भी नहीं चाहतें। क्योंकि वे मनुष्य की भाती इश्वर को प्राप्ट नहीं कर सकते। अता जैसे ही कोई मनुष्यों इश्वर की ओरगरसर होता है तो देवता अगण उसके मार्ग में व्यवदान या बादा उत्पन्द कर देते हैं। इसलिए श्रामण मास मनुष्य मात्र के लिए उत्तम समय होता है क्योंकि इस समय देवता शैन कर रहे होते हैं। और भगवान श्यव समाधी से उठकर प्रसन चित्तु हो मनुष्यों के कल्यान के लिए प्रत्ति लोग पर साकार सरूप में पूर्ण चेतन अवस्ता में उपस्तित रहते हैं। शिवा मिशन न्यास आप से एक अन्रोद करना चाहता है कि इस बार श्रामण मास में आप भगवान शिव जी पर पत्र, पुष्प, फल, द्रव, नैवेद, अर्पित करते समय कोई मांग न रखें। केवल भगवान शिव की करपा आप पर बनी रहें, यही प्रतिदिन निवेदन करते रहें। साथ ही आपके पास जो कुछ भी भौतिक सुख साधन है, उसके लिए भगवान को नमशकार करते हुए धन्यवाद देना न भूलें। भगवान शिव जी ही एक मात्र ऐसे ईश्वर हैं जो आपके मन में क्या है जान लेते हैं। अता भगवान शिव जी को आपको कब क्या देना है उनी पर छोड़ दें। भगवान शिव जी पर कौन-कौन से पत्र, पुष्प एवं द्रव्य चड़ाने से कौन-कौन से रोग, शोग दूर होते हैं एवं कौन-कौन से पुढ़ने प्राप्त होते हैं। इस सम्मंद में प्रतक से दो वीडियो तयार किये गए हैं जो स्क्रीन पर प्रदर्शित क किये जा रहे हैं। उन्हें क्लिक कर देख सकते हैं। भगवान शिव जी पर जो जो द्रव अर्थात तरल पदार्त चड़ाये जाते हैं। उस समय महा मृतुञ्य मंतर का जब करते रहना चाहिए। तता जब पुष्प, अन, फल और नवेद नवेदन करना हो। उस समय ओम नवेदन करना चाहिए। इस से भक्त को पुझा का पूरा पूरा लाब मिलता है। बोलिये ओम नवेदन करना हो।